Hello everyone, यह हमारा solar trier है, इसके अंदर main 4 components होते हैं, यह हमारी tray, दूसरा casing, तीसरा यहाँ पर देख सकते हो, यह exhaust fan है, और चोथा जो most important part है, वो solar panel, यह पूरी तरीके से solar पर बहुत करता है, इसको कोई दूसरा electric input देने की कोई जरुवत नहीं है, हमें हमारा जो material है, जिसको हमको dry करना है, वो हम यह tray में रखते हैं, फिर इसको यह से tray को बंग कर देते हैं, और यह पूरा dryer solar light के नीचे आना चाहिए, उस तरीके से हमको इसे place करना पड़ता है, फिर आप यह देख पार होई है, जो solar panel, यह इसका adapter joint है, मैं इसको यहाँ पे, यह exhaust वाला जो fan है, उसके से से अंदर जो moisture create होता है, वो moisture को यह exhaust fan यहाँ से खीच के moisture को बाहर निकाल लेता है, और हमारी जो drying process है, वो चालू हो जाते है, drying process होने के बाद, हम यह tray को open करके, यहाँ से हमारा जो material है, उसको वापस बाहर निकाल सकते है, यह dryer की capacity, 2.5 kg की capacity हम इसके अंदर एक साथ, 5 kg का सामान dry करने के लिए रख सकते है, थैंक यू